कुछ दबंगों द्वारा झोपड़ी में आग लगाने का गुड्डी नाम की महिला ने लगाया आरोप। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक श्री संतोष कुमार सिंह ने मामले का संज्ञान लेते हुए क्षेत्र अधिकारी व प्रभारी निरीक्षक को भेजा जांच हेतु। जांच में पाया गया कि कुछ माह पहले रिंकू व बंटी ने अपने परिवार की युवती के साथ हुई छेड़खानी के मामले में महिला के पुत्र योगेश को भिजवाया था जेल। पुलिस द्वारा पूछताछ में योगेश ने स्वीकार किया कि रात के समय अपनी झोपड़ी में बना रहा था पास्ता। कढ़ाई में आग लग जाने के कारण जिसे बुझाने का प्रयास किया गया, झोपड़ी में लग गई थी आग। इस घटना को लेकर रिंकू बंटी पर अपने मुकदमे में दबाव बनाने व फंसाने के उद्देश्य से पुलिस को दी थी झूठी सूचना।
मैं चुर्री सेक रहा था। चुर्री सेकते सेकते मैं वो तेल में आग लग गई थी। जिसमें मैंने पानी मारा और वो आगे को और जल गई ऊपर को। फिर उसके बाद में मैं कपड़े निकालने की सोच रहा। मैं सोच रहा सिलेंडर को बुझा दूँ। सिलेंडर बुझने की जगह पर रेगुलेटर में आग लग गई। आग लगने के बाद में फिर मैं निकल के भाग गया।
क्या नाम है तुम्हारा?
गुड्डी देवी गुड्डी देवी।
है? कैसे जली तुम्हारी झोपड़ी है? कौन ने जलाई?
जीजाई ने रामा के ने जलाई है।
अच्छा
हाँ पहले लोड़ा जेल पहुँचाए दो।
अच्छा।
हाँ पहले लग गई झोंपड़ी में।
थाने में शिकायत ना करी?
हैं?
थाने में शिकायत?
शिकायत करें थाने में थाने में हम देता ना है।
ठीक।
पहासू के नगला रूट गांव में परसों एक झोपड़ी के जलने का मामला आज सुबह जो है चर्चा में आया। इस प्रकरण में तत्काल मौके पर क्षेत्राधिकारी और थाना प्रभारी को भेजा गया। क्योंकि इस प्रकरण की सूचना अभी तक थाना पुलिस को नहीं दी गई थी। मौके पर जाने के बाद जिन दो लोगों पे नाम लेकर के शक जाहिर किया गया आग लगाने का, पुलिस ने उन्हें अपनी सुरक्षा में लिया। छानबीन में प्रकरण प्रकाश में आया कि जिसकी झोपड़ी जली है उसका बेटा योगेश है, जो लगभग आठ नौ महीने पहले छेड़खानी के एक मामले में जेल गया था। काफ़ी दिन जेल रहा था। कोरोना में जब अभियुक्त छूट रहे थे उस समय उस वजह से, कोरोना की वजह से जेल से छूटा था। बाद में इससे भी जब कड़ाई से पूछताछ की गई तो इसके द्वारा स्वीकार किया गया कि यह परसों शाम को लगभग साढ़े आठ बजे के आसपास अपनी झोपड़ी में बैठ के पाँच लीटर वाले सिलेंडर पर पास्ता बना रहा था। कड़ाही में आग लग जाने की वजह से वो आग झोपड़ी में पकड़ ली और इसने सिलेंडर को निकालने का प्रयास किया, सिलेंडर निकाल नहीं पाया और वहाँ से चला गया। अब तक इसने इस बात की सूचना जानकारी किसी को नहीं दी। आज सुबह कोई व्यक्ति इससे मिला और बताया कि इसका वो सदुपयोग अपने मुकदमे में दबाव बनाने के उद्देश्य से कर सकता है। इस आधार पर कुछ लोगों के सहयोग से एक गलत सूचना, फर्जी सूचना उन्हें नामित करते हुए जिन लोगों ने इसको जेल भिजवाया था छेड़खानी के प्रकरण में, एक नई कहानी बनाने का प्रयास किया गया। फिलहाल जो झोपड़ी मालिक है, मालकिन है, उसके बेटे योगेश द्वारा पूरे घटनाक्रम को स्वीकार कर लिया गया है कि एक्सीडेंटली आग लगी थी, लेकिन अब वो उसका लाभ लेना चाहता था और उन लोगों को फंसाना चाहता था जो लोग इसको जेल भिजवा रहे थे छेड़खानी के मामले में।